हमारे स्टूडियो में है शिवराज, सर नमस्ते नमस्ते, सभी को नमस्ते, सबसे पहले तो मैं बच्चों से, बड़े लोगों से, औरतों से माफी माँगना चाता हूँ इन जी बच्चों से इतिसारी बुसीवत आई है, जाकर कहीं दूब मर सबको पता चल जाएगा, आप हाँ कहे तो मैं कॉल्स लेती हूँ लेवी जी, इफ पॉसिबल सभी कॉलर्स को एक साथ ले सकती है लोग जगडा करेंगे करने दो, मैं फेस कर लूँगा ओके, अब ही कॉलर्स रेडी है, हेलो, शिवराजी है, उनसे बात कीजिए सर, मेरा नाम देयानन्द है हाँ, बुलिए देयानन जी सर, क्या आपको ये सब सही लग रहा है? मुझे तो सही लग रहा है, आपको गलत लग रहा है चलो, बात करते हैं, बताई आप क्या करते हैं इवेंट मेनेजर एंजिनियर इंटिरियर डिजाइनर आर्किट्ट इचर, जैंसर इसनेस्मन, लॉयर इन सब के लिए क्या होना चाहिए? दिवाग टैलेंट एदुकेशन फाइन, ये सब कैसे मिलता है? योगा, ध्यान प्रैक्टिस और हाडवर इस सब कहां से मिलता है? शक्ति ताकत ट्रेंद कौन सी स्ट्रेंद? फिजिकली, मेंटली या फिर मौरली? फिजिकली, मेंटली फिजिकली, मेंटली बोथ और ये मिलती कहां से है? खाने से खाना खाना वो देता कौन है? किसान किसान निन भी कभी किसानों के बरे में सुचा है तुम लोगों ने, या फिर किसानों को क्या तकलीफ है, ये जाने की कोशिश की है, नहीं। अगर हमारे देश में ऐसा ही होता रहा तो आने वाले वक्त में एक निमाला खाने के लिए लोग आपस में लड़ने लगेंगे ग्यारा लोग क्रिकेट खेलते हैं तो देखने लाखों लोग आते हैं करोडो रुपे खर्च होते हैं लेकिन बेचारे किसान की प्रॉब्लम क्या है ये जानने पर कोई एक भी आता है? नहीं आता? आज गली में जो बेचारे सबजी बेचते हैं उनसे हम तोल भाव करके कीमत कम करा लेते हैं अगर हिम्मत है तो पीज़ा बर्गर स्टार होटल में तोल भाव करके दिखाओ न अब शमा करना ये किसी के विरोध में या दिवेश की लड़ा ही नहीं है सबसे हज चोड़कर यही कह रहा हूँ आप लोग जो काम करते हैं उसमें आपको जो इज़त और सम्मान मिलता है वही इज़त और सम्मान किसानों को भी मिलना चाहिए यही मेरा उद्श है अभी इतना पूलने के बाद अगर मेरी कोई गलती नज़र आती है तो शमा करना